एवरीवन, मैं mahendra pandey आप लोगों का अपने YouTube channel Kcitallyspecialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूं। टैली में मटेरियल का बिल हम कैसे बनाते हैं। जैसे कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, वो कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में उसका जो प्रोडक्ट सेल करती है, तो प्रोडक्ट सेल करने से पहले उसका जो परचेजिंग कॉस्ट एंड उस पर जो एडिशनल कॉस्ट चार्ज किए जाते हैं उसका एक कंप्लीट बिल तैयार किया जाता है, जिसे हम बिल ऑफ मटेरियल कहते हैं। आज का मेरा टॉपिक है बिल ऑफ मटेरियल। इसको मैं कंप्लीटली आज आपको करके दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें, बिकॉज इस चैनल को यदि आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए देखते हैं बिल ऑफ मटेरियल। अब देख पा रहे हैं टैली के main menu gateway of Tally पर हम अवेलेबल हैं। तो हमने कुछ इसमें लेजर्स क्रिएट कर रखे हैं, लेजर आइटम तथा वाउचर हमने बना रखा है, जिस पर हमें बिल ऑफ मटेरियल को कम्प्लीटली अप्लाई करके दिखाना है आपको। तो यहाँ से आप, आप देख लें क्या इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो आपको सबसे पहले बना के रखना होगा। हम अकाउंट इन्फो पर जा कर के लेजर्स पर जाएंगे और यहाँ से आपको डिस्प्ले करके दिखाएंगे। हम यहाँ से डायरेक्ट एक्सपेंसेस पर जाएंगे और यहाँ से आप देख लेंगे कुछ हमने एडिशनल कॉस्ट के लिए जो कुछ एक्स्ट्रा लेजर्स बनाना है वो मैंने यहाँ बना रखा है। ये लेजर्स आप अपने आइटम के अकॉर्डिंग आप बनाते हैं, जैसा आपका प्रोडक्ट होता है उसमें जिस टाइप का एडिशनल चार्ज लगेगा उस टाइप का लेज़र आप यहाँ से क्रिएट करते हैं। बैक करके हम आते हैं, हम इन्वेंट्री इन्फो में आ करके आपको आइटम्स दिखा देते हैं। कुछ आइटम्स हमने क्रिएट कर रखे हैं जिस पर हम आपको ये बिल ऑफ मटेरियल का कंप्लीट ऑप्शन करके दिखाएंगे। यहाँ से हम डिस्प्ले पर चले जाते हैं और यहाँ से आप देख पा रहे हैं कंप्यूटर पार्ट्स, ये कुछ कंप्यूटर के पार्ट्स हैं। आज के इस टॉपिक में मेरा जो एग्जांपल है, मैं आपको एक कंप्यूटर असेंबल करके कम्प्लीटली उसका जो बिल ऑफ मटेरियल हम कैसे बनाते हैं वो मैं बताऊंगा आप लोगों को। तो ये हमने कुछ आइटम्स खरीद रखे हैं, बना करके उसको हमने परचेज कर रखा है। आप देख पा रहे हैं ये कुछ आइटम्स क्रिएट हैं जिससे एक कंप्यूटर सिस्टम तैयार होगा, जो हमने यहाँ पर कंप्यूटर सिस्टम बना रखा है, इंटेल कोर I three ये हमने बना रखा है। हम बैक करके आते हैं। जैसा कि अभी मैंने बताया कि जो टॉपिक है आज हमारा बिल ऑफ मटेरियल, तो बिल ऑफ मटेरियल को आपको एक्टिवेट करना होता है। जिस आइटम जो फर्निश्ड गुड आपका तैयार होगा उसमें आपको बिल ऑफ मटेरियल को एक्टिवेट करके रखना होगा। हमें अल्टर करके आते हैं, आपको दिखाते हैं, एंटर करते आ जाते हैं। आप देख पा रहे हैं alter component bill of material, यहाँ alter component bill of material लिखा हुआ है।
बॉम जिसको कहते हैं, bill of material full name है इसका। अगर ये ऑप्शन नहीं आता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम F12 press करते हैं। F12 से जा करके इसको एक्टिवेट करना होता है, enable component list detail bill of material, ये ऑप्शन हम यस करेंगे तभी वहाँ पर आपको बिल ऑफ मटेरियल का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ से इसको एक्स यस करके एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पर इसको हम यस करते हैं। तो यहाँ हम एक आपको बिल ऑफ मटेरियल का नेम देना होगा जो आपके बिल ऑफ मटेरियल में आप लिस्टिंग कराएंगे जिस नेम से। आप देख पा रहे हैं component bill of material name में मैंने कंप्यूटर सिस्टम डाल रखा है। कंपोनेंट नेम में आपका जो, आपका जो आइटम है Intel core i three system है, एक पीस हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं और एक Intel core i three computer system के लिए हमें किन किन आइटम्स की ज़रूरत है वो हमने इसमें डाल रखा है। तो इस तरह से आपको इसकी एंट्री कर लेनी है जो एक फर्निश गुड आपका होगा उसके ही अंतर्गत। इस तरह से इसको हम एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, इसी यहीं से जा कर के आपको बिल ऑफ मटेरियल को एक्टिवेट कर लेना होगा। अब हम चलते हैं, बताते हैं आपको कि बाउचर हम कैसे क्रिएट करते हैं। और यहाँ जो बाउचर बनेगा स्टॉक जर्नल बाउचर के अंतर्गत बनेगा। और एक न्यू बाउचर बनाने के लिए आप क्रिएट पर जाते हैं, बट मैं पहले से इसमें बना चुका हूँ। वीडियो बहुत लंबी ना हो, आपको कॉन्सेप्ट समझाना है तो हम अल्टर से भी आपको समझा सकते हैं। यहाँ अल्टर पे जा कर के आप देखें मैन्युफैक्चरिंग जर्नल बाउचर है, इस पर हम एंटर करेंगे। यहाँ मैन्युफैक्चरिंग जर्नल हम क्रिएट में जाएंगे, फिर यहाँ हमको लिखना रहेगा, ये आप देख लें। एंटर करके आते हैं जर्नल में, यहाँ सेलेक्ट टाइप ऑफ बाउचर में आपको स्टॉक जर्नल सेलेक्ट करना है। ये एब्रिविएशन में डायरेक्टली स्टॉक जर्नल का शॉर्ट फॉर्म आ जाएगा। एंटर करते हुए हम आ जाए नीचे, यहाँ आप देख रहे हैं use as a manufacturing journal, यहाँ हमें यस करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर हम यहाँ यस नहीं करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग जर्नल का फॉर्मेट नहीं बन करके आएगा, हमारे केवल नाम डालने से वो चेंज नहीं होगा। यहाँ हम लिखेंगे तो यहाँ यस करेंगे तो उसका फॉर्मेट चेंज होकर के आ जाएगा। एंटर करते हैं। अगर हम बिल बनाने के बाद उस बिल को प्रिंट करना चाहते हैं डायरेक्टली सेव करने के बाद, तो यहाँ पर हम यस कर लेंगे, अन्यथा इसको नो करेंगे। एक्सेप्ट कर लिया। अब हमने वो सारी चीज़ें कर रखी हैं जिससे हमारा एक बिल तैयार हो जाएगा। अब हम चलते हैं मैन्युफैक्चरिंग जर्नल में चल करके बिल ऑफ मटेरियल हम कैसे तैयार कर लेते हैं उसको हम दिखाते हैं आपको। हम चले जाएंगे ट्रांजैक्शन के अंतर्गत है इन्वेंट्री वाउचर, यहाँ पर हम एंटर करेंगे और आपके सामने स्टॉक जर्नल वाउचर खुल करके आया है, जबकि स्टॉक जर्नल के अंतर्गत ही हमने मैन्युफैक्चरिंग जर्नल वाउचर क्रिएट कर रखा है। तो उसके लिए हम alt plus F seven press करें या बटन बार पे आप देख पा रहे हैं स्टॉक जर्नल ऑप्शन, इस पर हम एक बार क्लिक कर देंगे तो वाउचर टाइप में दूसरे वाउचर का नाम आपको देना होगा और हमारा वाउचर होगा मैन्युफैक्चरिंग जर्नल।
आप एंटर कर देंगे। आप देख पा रहे हैं स्टॉक जर्नल से थोड़ा सा डिफरेंट होकर के आ गया है मैन्युफैक्चरिंग जनरल वाउचर आपका जो है मैन्युफैक्चर ऑफ मटेरियल्स। जो आप मटेरियल मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उस मटेरियल का कम्प्लीटली कॉस्ट क्या पड़ रहा है, उसमें क्या एडिशनल चार्जेस पड़ रहे हैं, वो सारा कुछ आपको यहाँ डालना है। तो आपको यहाँ प्रोडक्ट का नेम देना है। प्रोडक्ट नेम में आप क्या देंगे, आपका जो प्रोडक्ट है इंटेल कोर I three system, यहाँ हमने दिया। यदि कुछ एक्स्ट्रा डिस्क्रिप्शन है तो आप डाल सकते हो। आप यहाँ देखें कंप्यूटर सिस्टम में क्या कितनी क्वांटिटी आप बना रहे हो, एक आप एक पीस का चार्ज आप देख रहे हैं, यस किया। डायरेक्टली इसमें आपका कंपोनेंट्स कंसप्शंस में आपका जो सोर्स है इसमें पूरा कंप्लीट वो आइटम आ गए, बिकॉज आपने स्टॉक आइटम एक फर्निश्ड गुड का आइटम क्रिएट करते टाइम पे आपने जितने भी आप आइटम्स को उसमें सबमिट करा था वो सारे आइटम्स यहाँ ऑटोमेटिक आ गए। उन पर कितना चार्ज है उसका, ये परचेजिंग कॉस्ट है कम्प्लीटली आपका। यहाँ 15,750 कुल 9 पीसेज इसके अंतर्गत इनबिल्ट हुई हैं। इस सिस्टम में कुल 9 ऐसे पार्ट लगे हुए हैं जिससे आपका complete Intel core i three system तैयार हुआ है, एक कंप्यूटर सिस्टम तैयार हुआ है। एंटर करते हुए हम नीचे चले आते हैं, एक एक का एंटर करते हुए हम आ जाते हैं। यहाँ कंप्लीट कुल 9 प्रोडक्ट। अब इधर आप देख पा रहे हैं को प्रोडक्ट, बाई प्रोडक्ट या स्क्रैप, कुछ भी इसके साथ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लगा हुआ है, कुछ स्क्रैप्स वगैरह है इसके साथ, तो ऐसा कुछ अगर है तो आप यहाँ भी दे सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ से एंटर करके नीचे आएँ और यहाँ पर जो आपका एडिशनल कॉस्ट पड़ रहा है, इस पर जो एडिशनल चार्जेस पड़ रहे हैं उसे आपको देना होगा। तो हम यहाँ आपको दिखा देते हैं, हमने कुछ इसमें जो बना रखा था जिसे इंजीनियरिंग चार्ज, मान लीजिए हम 10% इंजीनियरिंग चार्ज दे रहे हैं, जो हम मैन्युफैक्चर करेंगे, जो असेंबल करेंगे, बिकॉज ये सारे पार्ट्स अलग-अलग से आते हैं, हमें एक कंप्यूटर असेंबल करना है तो उसमें अपना इंजीनियरिंग चार्ज हम 10% जोड़ लेंगे। हम बाई परसेंटेज भी दे सकते हैं और डायरेक्टली परसेंट जीरो करके यहाँ हम उसका अमाउंट भी डायरेक्टली लिख सकते हैं। हम आपको दिखा दें कि कैसे हम कर सकते हैं। यहाँ जैसे आप देख पा रहे हैं, यहाँ अगर हम जीरो कर दें और यहाँ पर एंटर करें और यहाँ पर हम डाल सकते हैं, मान लीजिए पंद्रह सौ रुपये है, तो इस तरह से हम पंद्रह सौ रुपये दे सकते हैं। बट हम परसेंटेज वाइज ही करेंगे, परसेंटेज वाइज करके हम आपको दिखाते हैं। यहाँ टेन परसेंट है, एंटर करेंगे तो आपका पंद्रह सौ पचहत्तर ये इसका आ गया। हम पैकिंग चार्ज डाल दे रहे हैं, पैकिंग चार्ज प्रोडक्ट का पैकिंग भी हम जोड़ ले रहे हैं मान लीजिए, तो इसका पैकिंग चार्ज हमने टू परसेंट दे दिया। ये जो भी परसेंटेज आ रहा है इस पंद्रह हज़ार सात सौ पचास का परसेंटेज दे रहा है। फिर हम एंटर करेंगे, इसके बाद हम यहाँ C G S T, C G S T दे देते हैं सिक्स परसेंट। अब देखिए परसेंटेज चूँकि हम उसमें डायरेक्टली लिखा हुआ है जी एस टी टाइम में, आपको जी एस टी के बारे में पढ़ा चुका हूँ। अगर हम यहाँ मैनुअली लिखें सिक्स परसेंट और एंटर करें तो ऑटोमेटिक इस पर जो छः परसेंट सी जी एस टी बनता है वो नौ सौ पैंतालीस रुपये आ गया। हम एस जी एस टी दे देते हैं और यहाँ भी हम मैनुअली सिक्स परसेंट ही करते हैं।
सिक्स परसेंट जब मैनुअल लिखेंगे तो वो लिख करके आपका कट करके आ जाएगा। इस तरह से अगर हम देना चाहें इस प्रोडक्ट का जीएसटी रेट भी जो हम पे करके आए हैं, इतना हम पे करके आए हैं, इसको हम अपने लिए इसको हम बना रहे हैं तो हमको अपना उसना जितना कॉस्ट हम भर के आए हैं वो हम यहाँ दे लेते हैं। एंटर करते हैं और यहाँ से हम और भी कुछ है तो हम देंगे, नहीं तो यहाँ से हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और अब पीछे मैंने मैन्युफैक्चरिंग जनरल वाउचर बनाते टाइम पे वहाँ प्रिंट ऑप्शन मैंने यस करा हुआ था कि सेव करने के तुरंत बाद ही प्रिंट ऑटोमेटिक आ जाएगा, हमें अल्ट प्लस पी करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो यहाँ हम एंटर करेंगे तो जस्ट हमारे सामने प्रिंट का डायलॉग आ जाएगा और यहाँ पर हम एंटर करेंगे तो प्रिंट होकर के कम्प्लीटली बिल आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगा। अल्ट के साथ हम जेड करेंगे तो हमें यहाँ पर बिल प्रेजेंट हो जाएगी। जितना हम यहाँ देखें, यहाँ आइटम है जो आपका सोर्स कंजप्शन जो है मेरा कम्प्लीटली, और ये डेस्टिनेशन रिपोर्ट है। कहने का मतलब इतना सारा मिला करके तो हमारा एक सिस्टम तैयार हुआ है, कंप्लीट कंप्यूटर सिस्टम। ये एक कंप्यूटर सिस्टम में लगे हुए पार्ट्स हैं। तो ये आप देखें कुल नाइन पीस है, पंद्रह हज़ार सात सौ पचास इसका कंप्लीट अमाउंट है। डेस्टिनेशन में प्रोडक्शन जो हमने किया हुआ है Intel core I three system है, एक पीस का उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये हुआ है, इसका कंप्लीट अमाउंट है, जो मूल्य हुआ, जो आपका एक तरीके से स्टैंडर्ड कॉस्ट बना। इसके बाद आप उसमें अपना मार्जिन जोड़ेंगे, उसके बाद उसका एक सेलिंग प्राइस निर्धारित करते हैं। तो इस तरह हम आप देखें बेसिक वैल्यू है पंद्रह हज़ार सात सौ पचास, उस पर additional charge, engineering charge ten percent आपने जोड़ा, पैकिंग चार्ज आपने जोड़ा, सी जी एस टी और एस जी एस टी जोड़ा, तो कंप्लीट आपका हुआ एक पीस का उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये। तो इस तरह से हम अपने प्रोडक्ट का, अपने मटेरियल का बिल तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से बैक करके आ जाते हैं और अगर ये रिपोर्ट आपको चेक करना है तो आप डिस्प्ले में आवें और यहाँ डिस्प्ले पर आप आ जाएंगे और डे बुक पर डायरेक्टली चले जाएंगे आप। यहाँ मैन्युफैक्चरिंग जर्नल में जाएंगे तो कंप्लीट आपके सामने यहाँ पर प्रेजेंट हो जाएगा। अगर इसे हम प्रिंट करना चाहते हैं तो अल्ट के साथ पी करके भी हम प्रिंट करके देख सकते हैं। आप देख पा रहे हैं बिल का कंप्लीट प्रिंटिंग आपके सामने रिप्रेजेंट हो गया। तो ये है आपका कंप्लीट बिल ऑफ मटेरियल। एक मैन्युफैक्चरर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो मैं आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।